एक ऐसे शेयर की जिसको लेकर के कमेंट्स में भर भर के लोग बाग लिखते हैं कि भाई इसके बारे में बताइए, ये शेयर के बारे में लोग बाग जानने में बहुत इंटरेस्टेड रहते हैं, क्योंकि लोग बाग इसमें थोड़ा सा फंसे भी हुए हैं, क्योंकि जो इस शेयर ने जो हाई बनाया था वो 181 का बनाया था, उसके बाद से ये शेयर लगभग 30% नीचे आ चुका है। देखिए इस शेयर का नाम है Bajaj Housing finance. और देखिए Bajaj Housing finance में क्या है कि जब इसका भी रिसेंटली आईपीओ आया था और काफ़ी बड़ा आईपीओ था और इसका काफ़ी हाइप बना हुआ था कि भैया अच्छा करेगा, अच्छा करेगा, अच्छा इसने किया भी, अच्छा खासा इसने अपने जो इन्वेस्टर्स हैं उनको लिस्टिंग के दिन रिटर्न दिया है। लेकिन उसके बाद देखिए इसमें क्या हुआ है कि उसके बाद से यहाँ से देखिए लगभग लगभग ये देखिए यहाँ पर अगर मैं आपको शो करूँ तो ये लगभग तीस परसेंट गिर चुका है यहाँ से, जहाँ पर इसने अपना, अपना हाई बनाया था वहाँ से लगभग तीस परसेंट गिर चुका है। तो तीस परसेंट गिरने के बाद थोड़ा सा कॉन्फिडेंस हिल जाता है लोगों का कि भाई अब तीस परसेंट तो गिर चुका, अब, अब और कितने नीचे जाएगा। तो देखिए एक्सपर्ट ने जो ये, जो Experts होते हैं, जो एनालिसिस होते हैं, उन्हें, उन्होंने जो राय दी है इस पर वो ये दी है कि इसका जो बेस है वो लगभग 115 के आसपास बनना चाहिए, उससे नीचे ये शेयर जाना नहीं चाहिए। अगर 115 के आसपास इसका भाव बनता है तो वो खरीदने की अच्छी जगह होगी और वहाँ, वहाँ से लगभग 145, 150 तक वापस जाकर के ये एक बाउंस बैक मारेगा जिसमें निकलने की सलाह रहेगी। यानी 115 इसका बाइंग, बाइंग रेंज 115, 112, 113 के आसपास, और उसके बाद इसका जो निकलने का टाइम रहेगा इस, इस शेयर में से वो रहेगा 150 के आसपास, 145 के आसपास, ठीक है। उसके बाद फिर ये रेंज बाउंड हो जाएगा और फिर ये कुछ दिनों के लिए कंसोलिडेशन में चला जाएगा। मतलब हो सकता है चार महीने, छः महीने या फिर साल भर, जब, जब, जब तक ये कंसोलिडेशन में रहे तब तक ये कंसोलिडेशन में रहेगा। उसके बाद ये सिर्फ फिर से चलेगा, क्योंकि इसने ठीक ठाक रिटर्न दे दिए हैं अभी अपने जो इन्वेस्टर्स हैं उनको। तो देखिए इसका जो पी रेशो है 49 का है, जो कि थोड़ा सा महंगा है अभी जो इंडस्ट्री के हिसाब से थोड़ा सा महंगा कहा जाएगा, क्योंकि देखिए अगर मैं इंडस्ट्री की बात करूँ इसके पी रेशो की, तो यहाँ पर अगर हम ग्रो में चेक करते हैं तो जो इंडस्ट्री का जो पी रेशो है यहाँ पर देखिए आप लोग, एक लाख सात हज़ार करोड़ की कंपनी है, छोटी कंपनी नहीं है, बहुत बड़ी कंपनी है, बजाज ग्रुप की कंपनी है, अच्छे प्रमोटर है, और इसके जो पी रेशो फिफ्टी एट रुपये, फिफ्टी एट पर है, जबकि जो इंडस्ट्री का पी रेशो है वो twenty four point six three है। तो लगभग इंडस्ट्री के पी, पी रेशो से डबल पे चल रहा है, लगभग डबल से भी ज़्यादा चल रहा है। इंडस्ट्री का जो पी रेशो है वो है अपना ट्वेंटी फोर पर, और इसका जो पी रेशो फिफ्टी एट पर है, तो लगभग डबल है। जबकि अगर इसके हम मल्टीपल्स की बात करें इसके पीबी रेशो की, यानी कि शेयर की जो एक्चुअल वैल्यू है वो बाईस रुपये होनी चाहिए, यहाँ पर जो लिखी है, लिखी हुई है यहाँ पर, जो यहाँ पर जो शेयर की बुक वैल्यू होती है वो उसकी एक्चुअल वैल्यू होती है उसके मार्केट कैप के हिसाब से। लेकिन जो शेयर चल रहा है अभी लगभग वन ट्वेंटी नाइन पे चल रहा है, यानी कि five point seven four time महंगा है ये शेयर अपनी बुक वैल्यू से। तो यानी कि थोड़ा सा इसमें कंसोलिडेशन हो चुका है और ये 115 के आसपास आ जाएगा, तो इसमें बाइंग रेंज के आसपास आ जाएगा, और वहाँ पर अगर कोई एंट्री करता है तो लगभग 10 से 15 परसेंट रिटर्न आराम से इसमें मिल करके और वहाँ से अपना ये निकल सकता है। तो एक्सपर्ट ने जो राय दी है वो यही दी है कि इसका जो बेस है वो 115 के आसपास बनेगा। हालांकि इनके अगर हम प्रॉफिट देखें, प्रॉफिट इनका अगर हम देखते हैं तो देखिए प्रॉफिट 2020 में इनका 42 करोड़ था, जो सीधे जाकर के 453 करोड़ का जंप इन्होंने दिखाया है। तो एक बहुत बड़ा प्रॉफिट है। एक अच्छी कंपनी ही ऐसा कर पाती है, कोई लाला टाइप कंपनी, बने टाइप कंपनी ऐसा नहीं कर पाएगी जिसके प्रोफेशनल लोग हैं, जिसमें अच्छे प्रमोटर हैं, वो ये काम कर पाएंगे। देखिए किस तरह का ग्राफ बन रहा है यहाँ पर, मज़ा ही आ जाता है इसका ग्राफ देख करके कि भाई किस तरह इसने ग्रोथ दिखाई है। क्वार्टरली बात करें तो थोड़ा सा डिप आया था मार्च 2024 में, लेकिन फिर से उन्होंने अपना ग्रोथ का जो है कि ब्रेक ग्रोथ का जो है कि एक्सीलेटर दबा करके और ये वापस से ऊपर जाने लगे हैं। ये देखिए वापस से इनका जो प्रॉफिट है वो वापस से भागने लगा है। तो अच्छी कंपनी है। हालांकि बात मैं यहाँ पर Ola की भी करूँगा थोड़ा सा, क्योंकि Ola में भी लोग बाग फंसे हुए हैं, थोड़ा सा अपना आपको ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं, क्योंकि Ola ने भी अच्छा रिटर्न यहाँ पर लिस्टिंग के बाद दिया था। लिस्टिंग में तो नहीं दिया रिटर्न, लिस्टिंग के बाद अच्छा खासा रिटर्न दिया लोगों को। अपर सर्किट पे तीन चार दिन पाँच दिन रहा तो लोगों ने ठीक ठाक पैसे बना लिए। लेकिन अब जो लोग टॉप पर फंस गए हैं 133.08 पर, तो यहाँ पर देखिए जो लोग फंसे हैं वो सीधा आकर के 70 पर, यानी कि लगभग 50% से ज़्यादा गिर चुका है, मतलब 50% के आसपास गिर चुका है। तो ये बहुत बड़ी गिरावट की जाएगी अगर 50% की बात करें तो 50% बहुत ज़्यादा होता है। जिसने एक लाख लगाया उसका पचास हज़ार बचा है। पी रेशो इसका नेगेटिव में है, इंडस्ट्री का पी रेशो ट्वेंटी वन पे है, डेट टू इक्विटी इसका जीरो पॉइंट फाइव वन है, मतलब डेट ज़्यादा नहीं है लेकिन फिर भी है, ठीक है। और अगर इसके ग्रोथ की बात की जाए, प्रॉफिट की बात की जाए, तो कंपनी अभी तक प्रॉफिट में आई नहीं है। तो इससे ऐसा लगता है कि जो लोग Ola में फंसे हैं थोड़ा सा उनको निकलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा अगर किसी ने टॉप पर खरीदा, क्योंकि देखिए कंपनी ने प्रॉफिट तो बहुत कम ही किया, कभी किया ही नहीं है लगभग। मतलब एक निगेटिव में रहने वाली कंपनी आईपीओ लाती है और उसमें उसके बाद उसमें ऐसा भारी भरकम भागने वाली, मतलब शेयर भागता है और उसके बाद फिर इन्वेस्टर वहाँ पर फंस जाते हैं। देखिए किस तरह का ग्राफ आ रहा है, जैसा आपको Bajaj Housing finance में आपको दिख रहा था ऊपर जाते हुए, उसमें ऐसे ही नीचे जाते हुए दिख रहा है, यानी कि प्रॉफिट का तो कोई नाम ही नहीं है। तो कंपनी ने पैसा ले लिया है, कंपनी प्रॉफिट में नहीं है, तो फिर कंपनी आगे करने क्या वाली है। ये तो बहुत भाई बार कैसे मतलब ये टारगेट आएंगे one twenty, one thirty three का। हालांकि अगर आगे रैली आती है तो ये टारगेट आ सकते हैं, लेकिन ये काफ़ी बड़ी बात है कि वन थर्टी एट से शेयर सीधा सेवेंटी पर आ, आ चुका है, लगभग ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट की गिरावट आ चुकी है। तो काफ़ी बड़ा रिस्क है और लोगों को इसमें लॉस ज़रूर हुआ है जिन्होंने यहाँ पर ख़रीदा है। तो देखिए नई कंपनियां हैं, न्यू एज कंपनीज हैं, Ola और Bajaj Housing finance तो खैर एक एस्टैब्लिश कंपनी है और उनका प्रॉफिट देख करके लगता है कि इसके, इसके टारगेट तो आ जाएंगे, आज नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने एक साल में इसके टारगेट वापस आ जाएंगे। लेकिन Ola में थोड़ा सा डाउट रहता है कि इसके टारगेट वापस से कैसे आएंगे, क्योंकि फिफ्टी परसेंट से गिरने के बाद शेयर को उठने में ही अब ये अगर, अगर इसके बात करें कंसोलिडेशन की तो इसको लगभग डेढ़ से दो महीने तो इसको कंसोलिडेशन में ही लग जाएंगे, क्योंकि शेयर भागने से पहले कंसोलिडेट करता है। फिर उसके बाद इसका जो अहम जो एक रेजिस्टेंट बोलिए वो 82 पर है, फिर इसके बाद इसका रेजिस्टेंट ये 116 पर है, तो 138 में जाते जाते बहुत हालत पतली होने वाली है इस शेयर की। तो बस यही मेरा एनालिसिस था, यहाँ पर कोई खरीदने या बेचने की राय नहीं है, ये जस्ट, जस्ट एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ये वीडियो बनाया गया था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, share and comment. Thank you.